bollywood अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत 14 जून 2020 को दुनिया को अलविदा कह गए थे। उन्होंने अपने करियर में कई फिल्मों में काम किया था। केदारनाथ, काय पोछे, शुद्ध देसी रोमांस, छिछोरे और सोन चिड़िया उनके करियर की प्रमुख फिल्मों में शामिल है। इन सभी के अलावा सुशांत की एक और film है जिसके रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर धमाल मच गया था और ये film एक बार फिर से चर्चा में आ गई है। अभी तक शायद आप अंदाजा लगा चुके होंगे कि हम सुशांत की किस film की बात कर रहे हैं, फिर भी आपको बता ही देते हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं film M S Dhoni the untold story की, जो पूर्व भारतीय कैप्टन एम एस धोनी की बायोपिक है। इस film में चर्चा में आने की वजह यह है कि अगले महीने इसकी स्पेशल स्क्रीनिंग हो सकती है। एम एस धोनी 7 जुलाई को अपना 43वां जन्मदिन मनाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस खास दिन के लिए उनके fans M S Dhoni the untold story की स्क्रीनिंग की योजना बना रहे हैं। एक वेबसाइट के रिपोर्ट के मुताबिक आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और बैंगलोर में film की स्क्रीनिंग होगी। आईपीएल खत्म होने के बाद क्रिकेट का एक और बड़ा टूर्नामेंट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप शुरू हो चुका है। ऐसे में film की स्पेशल स्क्रीनिंग का होना सुशांत और धोनी के फैंस के लिए बहुत खुशी की बात है। मालूम हो कि पिछले साल मई महीने में इस film को फिर से रिलीज किया गया था।